आज मैं Veg. बिरयानी बनाने जा रही हूँ तो आप लोग वीडियो पूरा ज़रूर देखिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो सबसे पहले हम यहाँ पे चावल ले लेंगे। तो मैं बिरयानी वाली चावल ले ली हूँ, तो मैं ब्राउन राइस ली हूँ, तो आप लोग कोई सा भी राइस ले सकते हैं। तो बिरयानी राइस ले लेना है सबसे पहले हमें, और इसमें पानी डाल करके हम इसे तीन चार पानी से मसल करके अच्छे से हम धो करके ले लेंगे, साफ़ करके ले लेना है पहले चावल। अब गैस पे मैं एक बर्तन ले ली हूँ, इसमें पानी डाल दी हूँ गर्म होने के लिए। तो पानी हमें गर्म कर लेना है, हल्का गुनगुना हो जाए पानी तो उतना गर्म कर लेना है। अब इसमें हम तेज़पत्ता डाल देंगे, तो दो तेज़पत्ता तोड़ करके डाल देना है, पाँच छः काली मिर्च डाल देना है, दालचीनी के टुकड़े डाल देंगे। तो एक इंच में दालचीनी के टुकड़े तीन चार टुकड़े में करके डाल दी हूँ। अब जो चावल धो करके रखी थी तो वो चावल इसमें डाल देना है। तो सारी चावल इसमें डाल दी हूँ। एक बार अच्छे से इसे मिक्स कर देना है और धीमी आंच पे हम चावल पकने के लिए रख देंगे। अब यहाँ पे मैं सब्जी काट करके ले ली हूँ। तो गाजर, बीन्स, मटर, शिमला मिर्च, फूलगोभी और ये पत्ता गोभी। तो अपने पसंद की आप लोग सब्जी ले सकते हैं। तो मैं भी यहाँ पे सारी सब्जी धो करके काट करके ले ली हूँ। तो काट करके ले लेना है अच्छे से। अब गैस पे एक कढ़ाई ले ली हूँ, इसमें मैं घी डाल दी हूँ। तो मैं घी में बना रही हूँ, आप लोग चाहे तो तेल में भी बना सकते हैं। तो दो चम्मच में घी डाल दी हूँ गर्म होने के लिए। तो गर्म हो चुकी है, अब इसमें हम गोभी डाल देंगे। तो सबसे पहले गोभी डाल देना है और इसे धीमी आंच पे चलाते हुए थोड़ी देर पका लेना है। तो देखिए चलाते हुए मैं पका ली हूँ। तो गोभी की कलर थोड़ी सी चेंज हो चुकी है, तो इतना हमें भून लेना है। अब हम इसमें शिमला मिर्च डाल देंगे, बीन्स डाल देना है। तो शिमला मिर्च और बीन्स डाल के हम गोभी के साथ थोड़ी देर फ्राई कर लेंगे, पका लेंगे। तो देखिए थोड़ी सॉफ्ट हो चुकी है बीन्स और शिमला मिर्च गोभी के साथ। अब इसमें हम गाजर डाल देंगे।
और प्याज काट करके डाल देना है। तो मीडियम साइज़ की मैं दो प्याज ले ली हूँ तो प्याज काट करके डाल दी हूँ। आप लोग चाहे तो डाल सकते हैं, नहीं चाहे तो कोई बात नहीं, बिना प्याज के भी बना सकते हैं। तो प्याज गाजर भी हम एक मिनट और पका लेंगे ताकि प्याज सॉफ्ट हो जाए। तो देखिए प्याज की कलर चेंज हो गई है। बस इतना ही हमें पका लेना है। अब इसमें हम मटर और पत्ता गोभी डाल देंगे। तो सारी सब्ज़ी मैं डाल दी हूँ। अब फिर से बीच बीच में चलाते हुए हम सारी सब्ज़ी सॉफ्ट कर लेंगे, भून लेंगे एक मिनट और। तो देखिए सारी सब्ज़ी सॉफ्ट हो चुकी है तो इतना हमें पका लेना है सारी सब्ज़ी। अब इसमें हल्दी पाउडर डाल देंगे तो आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डाल देना है, आधी छोटी चम्मच हम मिर्च पाउडर डाल देंगे, आधी छोटी चम्मच हम गरम मसाला डाल देंगे, नमक डाल देना है तो स्वाद अनुसार हमें नमक डालना है। तो एक चम्मच मैं यहाँ पे नमक ले ली हूँ छोटी चम्मच से तो नमक डाल देना है। अब फिर से हम धीमी आंच पे दो मिनट सारी मसाला के साथ सब्ज़ी पका लेंगे। तो देखिए दूसरी तरफ़ चावल भी पक चुकी है। तो हमें पूरी पकाना नहीं है चावल, एट्टी परसेंट हमें चावल पका करके ले लेना है। तो मैं एट्टी परसेंट चावल पका ली हूँ। अब इसे हम छान करके ले लेंगे। तो पानी से छान लेना है हमें चावल। अब सब्ज़ी भी सॉफ्ट हो चुकी है, दो मिनट में पका ली हूँ। अब इसमें हरी मिर्च दो काट करके डाल देंगे। तो तीखा आप लोग अपने हिसाब से कम ज़्यादा डाल सकते हैं। मैं दो हरी मिर्च बीच से बिल्कुल काट करके डाल दी हूँ लंबे लंबे में। अब एक चम्मच हम बड़े चम्मच से बिरयानी मसाला डाल देंगे। तो कोई सा भी आप लोग बिरयानी मसाला डाल दीजिएगा। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए अच्छे से मैं मिक्स कर ली हूँ। अब जो चावल छान करके रखी थी तो वो चावल डाल देंगे हम इसमें। तो सारी चावल इसमें डाल देना है और एक बार अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो अच्छे से मैं मिक्स कर ली हूँ। अब धीमी आंच पे हम इसे ढक करके पाँच मिनट और पकाएँगे ताकि बीस परसेंट जो चावल नहीं पकी है वो अच्छे से पक जाए।
तो देखिए पाँच मिनट हो चुकी है, चावल अच्छे से पक चुकी है। अब इसके ऊपर से हम हरा धनिया डाल देंगे। तो धनिया पत्ता मैं काट करके डाल दी हूँ। तो देखिए ये बिरयानी बन के तैयार हो गई है Veg बिरयानी। अभी हम इसे ढक करके और पाँच मिनट के लिए रख देंगे। अब तब तक हम रायता बना लेंगे। तो यहाँ पे मैं बुंदिया की रायता बना रही हूँ आज। तो बुंदिया ले ली हूँ, इसमें हम नॉर्मल पानी थोड़ी सी डाल देंगे। तो नॉर्मल पानी डाल करके बुंदिया हमें साइड में रख देना है। अब यहाँ पे मैं फ्रेश दही ले ली हूँ, तो फ्रेश ताज़ी दही ले लेना है इसके लिए। अब इसे अच्छे से हम फेंट लेंगे। तो दही मैं अच्छे से फेंट करके ले ली हूँ। तो सबसे पहले दही फेंट लेना है। अगर खट्टी हो दही तो इसमें थोड़ी सी चीनी डाल दीजिएगा। तो आधी चम्मच हम काला नमक डाल देंगे और आधी से आधी चम्मच हम सादा नमक डाल देंगे। तो मैं दोनों नमक डाली हूँ, आप चाहे तो एक भी डाल के बना सकते हैं। और आधी चम्मच मिर्च पाउडर डाल दी हूँ। आधी चम्मच भुनी हुई जीरा पाउडर डाल देंगे। तो भुनी हुई जीरा पाउडर ही डालिएगा। और आप लोग चाहे तो यहाँ पे काली मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं, मैं नहीं डाली हूँ, मैं बिना काली मिर्च डाले हुई बनाई हूँ। अब इसे अच्छे से मिक्स कर ली हूँ। तो दही में अच्छे से सारी मसाला मिक्स कर लेना है। अब इसके बाद जो बूंदिया भिगो करके रखी थी तो वो सारी बूंदिया इसमें डाल देंगे। तो ज़्यादा देर छोड़ने की ज़रूरत नहीं है। देखिए बूंदिया सॉफ्ट हो चुकी है। तो पानी डाल करके हम रख देंगे तो ये अच्छे से फूल जाएगी बूंदिया। तो ये हमारी रायता बन के तैयार हो गई है। अब इसके ऊपर से हम थोड़ी सी भुनी हुई जीरा पाउडर और डाल देंगे। एक चुटकी भर मिर्च पाउडर डाल देना है इसके ऊपर। तो देखिए हमारी ये बूंदिया की रायता बन के तैयार हो गई बिरयानी के साथ खाने के लिए। अब इधर पाँच मिनट तक चावल भी बन के तैयार हो गई है, बिरयानी भी बन के तैयार हो गई है। तो देखिए कितनी खिली खिली और अच्छी बन के तैयार हुई है, एक भी चावल चिपचिपापन नहीं है बिल्कुल भी इसमें। तो एक बार ऐसे ज़रूर आप लोग बनाइएगा मेरे तरीक़ा से। तो हमारी ये Veg बिरयानी भी बन के तैयार हो गई।
अब इसमें हम निकाल लेंगे। तो मैं यहाँ पे हरी धनिया चटनी ले ली हूँ और इसमें बिरयानी निकाल लेंगे। तो Veg बिरयानी डाल दी हूँ। ये गाजर मूली की अचार में बनाई थी तो अचार ले ली हूँ। और ये रायता, हमारी बूंदिया की रायता। तो हमारी ये Veg बिरयानी और रायता बिल्कुल बन के तैयार हो गई। तो आप लोग एक बार मेरे तरीका से ज़रूर बनाइएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।